हेलो फ्रेंड्स मेरा नामे नरत्म आप देखरें टेकनिकल नरत्म तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मोबाल की बैटरी या फिर जो कोई भी बैटरी को फूल चार्ज करने के लिए कितना टाइम लगता है तो फ्रेंड्स एक छोटी सी जान करिए इस वी तो फ्रेंड्स एक्जम्पूल की तोर से मैं मान लेता हूं यह मेरा एक जीओ फोन है और इसका जो बैटरी की आमपियर होती है मैं लिख देता हूं यहां पर इसका बैटरी की आमपियर के है तू एमपियर और यह हमारा 3.7 बोल्ट की बैटरी है यह हमारा बैटरी के फीचर है और इसको चार्ज करने के लिए मैं एक चार्जर ले जाता हूं जिसका आमपियर है हमारा वान आमपियर और इसका बोल्ट है 5 बोल्ट तो यह हमारा चार्जर की होगी और यह हमारा बैटरी की होगी तो फ्रेंट्स इस चार्जर से अगर हम इस बैटरी को चार्ज करेंगे तो हमें कितना टाइम लगेगा आज इस टपिक पर हम यही बात करेंगे तो फ्रेंट्स मैं मोबाइल को साइड में राग देत कि चार्ज टाइम इस इक्वाल टू बैटरी आम्पियर डिवाइड वाई चार्जर आम्पियर यह है हमारा फर्मुला तो फ्रेंट्स इस फर्मुला को आप याद करके इस बैटरी को कितने समय लगता है चार्ज होने के लिए आप पता कर सकते हैं तो फ्रेंट्स जैसा कि चार्ज टाइम इस इकॉल टू हमारा बैटरी का अमपियर कितना है यहां पर देख लेते हैं 2 अमपियर यहां पर देख सकते हैं हमारा बैटरी का अमपियर 2 अमपियर तो मैं यहां पर 2 लिख देता हूं उसके बाद डिभाइड कर जाता हूं उमरा 4000 गाताष कितना है यहां पाद देख सकते हैं 1000 का एमठियर वान ऑमठियर है तो 2 by 1 is equal to यह हमरा कितना होगा 2 by 1 2 होगा तो यह हम लिख जोथें यह हमारा आवास पे आएगा यानी की घंटा पे आएगा तो यह हमारा कितना घंटा लेगा 2 आवास लेगा चार्जर से अगर चार्ज करेंगे तो हमारा दो घंटे लेगा यह हमारा इस बैटरी को अगर हम इस चार्जर से चार्ज करेंगे तो यह हमारा दो घंटा लेगा वैसे ही आप कालकुलेट कर सकते हैं अगर हम यहां पर मान लेते हैं टू एमपेर की चार्जर है तो हम क्या करे तो एक घंटा लेगा चार्ज होने के लिए तो फ्रेंट्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारी इस चैनल को सब्सक्राइज करके बेल आइकन पर प्रेस करके अल पर दबा दीजिए तो अगर आपको कुछ भी डाउट हुआ त तो फ्रेंट्स आज के लिए रहता हूँ जय हिन जय भरत बंदे मातरम